जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में आप कक्षा सात के गणित विषय का अभ्यास आठ ई हल करना सीखेंगे। तो दिया गया है कि सर्वसमिका ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B की सहायता से निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। कुछ प्रश्न दिए गए हैं और उनका मान ज्ञात करना है इस सर्वसमिका की सहायता से। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये सर्वसमिका याद करना होगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. ये आपको याद कर लेना है। अब आइए हम पहला प्रश्न हल करते हैं। तो पहला प्रश्न है, इसका पहला प्रश्न है एक्स प्लस तीन इसका होल स्क्वायर। अब इसको हल करने से पहले आप यहाँ ए प्लस बी से इसकी तुलना करिए। देखिए ए प्लस बी से जब इसकी तुलना करते हैं तो ए की जगह पर क्या है, x है और b की जगह पर तीन है। तो ये a plus B का होल स्क्वायर, ये भी एक सर्वसमिका आपको दिख रहा होगा। अगर यहाँ a मान लें और यहाँ b मान लें तो जिस तरह से a plus B का होल स्क्वायर बराबर इतना होता है, उसी तरह से इसका होल स्क्वायर बराबर हम लिखेंगे। तो चलिए लिखते हैं। तो x plus तीन का होल स्क्वायर बराबर x का स्क्वायर a का स्क्वायर प्लस b का square plus two A B. तो a का स्क्वायर, a बराबर किसके है, x के, तो x का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर, तो b बराबर किसके है, तीन, तो तीन का square plus two A B, two गुणे a गुणे b, यहाँ कोई चिन्ह नहीं लगा, इसका मतलब गुणा का चिन्ह छिपा हुआ है। तो a कितना है, x गुणे b कितना है, तीन। अब हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर प्लस तीन का वर्ग करेंगे, तीन गुणे तीन तो हो जाएगा नौ, प्लस दो तिहाई छः एक्स। तो ये आपका उत्तर है। या आप चाहें तो इस तरह से लिख सकते हैं, पहले बड़ा वाला घात एक्स स्क्वायर, फिर इसको लिखेंगे प्लस छः एक्स प्लस नौ। तो पहला प्रश्न जो है उसका उत्तर क्या है, ये है। अब आइए दूसरा प्रश्न हल करते हैं। दूसरा प्रश्न है दो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, दो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। अब इसकी तुलना जब हम a plus B का होल स्क्वायर से करते हैं तो a की जगह पर क्या है, दो एक्स और b की जगह पर एक है। तो कैसे लिखेंगे, a का स्क्वायर यानी दो एक्स का स्क्वायर, इन दोनों का स्क्वायर है, प्लस b का स्क्वायर plus two a, a की जगह पर क्या है दो एक्स गुणे बी, तो दो एक्स का वर्ग करेंगे तो दो का वर्ग करेंगे चार हो जाएगा, एक्स का करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस एक का वर्ग करेंगे तो एक ही आएगा, प्लस दो दूना चार इक्कीस चार एक्स। अब आप चाहें तो इसको पहले लिख दें तो चार एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस एक, तो इसका उत्तर ये है। अब आइए हम तीसरा प्रश्न हल करते हैं। तीसरा प्रश्न है थ्री एक्स प्लस दो का होल स्क्वायर। अब जब इसकी तुलना ए प्लस बी का होल स्क्वायर से करेंगे तो ए की जगह पर थ्री एक्स और बी की जगह पर दो है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर यानी थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर प्लस दो गुणे ए, ए कितना है थ्री एक्स गुणे बी, बी कितना है दो। अब हल करेंगे, तीन का वर्ग होगा तो हो जाएगा नौ और एक्स का करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस दो का वर्ग करेंगे चार प्लस दो तिहाई छः दूनी बारह और ये एक्स, इसको इस तरह लिख दें नौ एक्स स्क्वायर, पहले स्क्वायर वाला फिर एक घात वाला, तो बारह एक्स प्लस अब ये संख्या लिखेंगे चार। आइए चौथा प्रश्न हल करते हैं। चौथा प्रश्न है दो एक्स प्लस वाई इसका whole square. A plus B से इसकी तुलना करेंगे तो देखिए ए की जगह पर क्या है दो एक्स और बी की जगह पर वाई है, तो ए का स्क्वायर दो एक्स का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस दो गुणे ए गुणे बी, तो बी कितना है वाई है। दो का वर्ग चार हो जाएगा एक्स का तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस वाई स्क्वायर प्लस दो दूना चार एक्स वाई, चार एक्स वाई। आप यहीं पे छोड़ दीजिए, अब यही उत्तर है। अब आइए हम पांचवा प्रश्न हल करते हैं। चलिए यहीं पे जगह है, यहीं हल कर लेते हैं। तो पांचवा प्रश्न क्या है, दो वाई प्लस जेड इसका whole square. A plus B का होल स्क्वायर से तुलना करेंगे तो ए की जगह पर दो वाई और बी की जगह पर जेड है, तो ए का स्क्वायर यानी दो वाई का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर तो जेड का स्क्वायर प्लस दो ए बी, दो ए कितना है दो वाई गुणे बी कितना है जेड, तो क्या हो जाएगा दो वाई का करेंगे तो चार वाई स्क्वायर हो गया प्लस जेड का स्क्वायर प्लस दो दूना चार वाई जेड। तो ये उत्तर है। अब आइए हम छठवां प्रश्न हल करते हैं। छठवां प्रश्न है दो प्लस एक्स का होल स्क्वायर। अब इससे इसका तुलना करते हैं तो क्या आएगा, ए ए की जगह पर क्या है दो और बी की जगह पर एक्स है, तो ए का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर प्लस दो गुणे ए, ए कितना है दो के बराबर, गुणे बी, बी कितना है एक्स के बराबर। चलिए दो का वर्ग करेंगे चार हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर प्लस दो गुणे दो तो दो दूना चार एक्स। इसको आगे पीछे करके लिख लें, पहले बड़ी वाली घात तो एक्स स्क्वायर, फिर ये वाला प्लस चार एक्स प्लस चार, तो छठा का ये उत्तर है। अब आइए दोस्तों हम सातवां प्रश्न हल करते हैं। सातवां प्रश्न है, एक बाग में x plus दो वाई पंक्तियां हैं, प्रत्येक पंक्ति में x plus दो वाई पेड़ लगे हैं। ज्ञात कीजिए पहला बाग में कुल कितने पेड़ हैं, दूसरा यदि x बराबर तीन y बराबर दो तो बाग में पेड़ों की कुल कितनी संख्या है। तो एक बाग में इतनी पंक्तियां हैं और हर पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं, यानी जितनी पंक्तियों की संख्या है हर पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं। तो पहला ज्ञात करना बाग में कुल कितने पेड़ हैं। तो पहला बाग में कुल कितने पेड़ हैं, तो बाग में पेड़ों की जो संख्या होगी हम पंक्तियों की संख्या से हर पंक्ति में जितने पेड़ लगे हैं उनका गुणा कर देंगे, बस क्या होगा बाग में कुल कितने पेड़ हैं ये प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए गुणा करते हैं। तो बाग में बाग में कुल पेड़, तो पंक्तियों की संख्या x plus दो वाई पंक्तियां हैं और हर पंक्ति में जितने पेड़ हैं उनसे गुणा करना है, तो हर पंक्ति में कितने पेड़ हैं x plus दो वाई पेड़ हैं। देखिए दोनों सेम है तो इसका हम होल स्क्वायर लिख सकते हैं, x plus दो वाई इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। देखिए आधार बराबर है और बीच में गुणा का चिन्ह है तो घात क्या होंगे जुड़ जाएंगे, इसका घात भी एक छिपा है, इसका घात एक छिपा तो हो जाएगा दो। अब यहाँ देखिए इसकी तुलना सर्वसमिका a plus B का होल स्क्वायर से करेंगे तो a की जगह पर x plus b की जगह पर क्या है दो वाई है, तो a plus B का होल स्क्वायर यहाँ सर्वसमिका आपको नजर आ रहा होगा, तो इसको लिख सकते हैं a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, तो बी बराबर दो वाई के है तो दो वाई का स्क्वायर प्लस दो गुणे ए, ए कितना है एक्स गुणे बी कितना है दो वाई। अब हल करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस दो वाई का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा चार वाई स्क्वायर प्लस दो दूना चार एक्स वाई। तो बाग में कुल कितने पेड़ हैं? बाग में कुल इतने पेड़ हैं। अब आइए हम इसका दूसरा प्रश्न हल करते हैं। कह रहा है यदि x बराबर तीन y बराबर दो तो बाग में पेड़ों की कुल कितनी संख्या है? तो दूसरा, बाग में कुल पेड़ों की कितनी संख्या है, ये आपको अज्ञात राशि में प्राप्त हुआ है। वहां आप जब x और y का मान रखेंगे तो आपको ज्ञात राशि में प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए हम x और y का मान रखते हैं। तो x और y का मान रखेंगे, x बराबर कितना लिखना है, x बराबर तीन y बराबर दो रखने पर, तो चलिए इसको उतारते हैं, इसी में रखना है। तो x square plus चार वाई स्क्वायर प्लस चार एक्स वाई, तो यहाँ मान रखेंगे x बराबर तीन रखना है तो तीन का स्क्वायर हो गया प्लस चार और यहाँ बीच में गुणा का चिन्ह छिपा है, चार गुणे y का स्क्वायर, तो y कितना है दो, तो दो का स्क्वायर प्लस चार गुणे x, x बराबर कितना है तीन गुणे y, y बराबर कितना है दो। अब हल करेंगे तो क्या आएगा, चलिए यहाँ पे हल कर लेते हैं। तीन का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा नौ और चार का गुणा करना दो के स्क्वायर में, तो पहले स्क्वायर करेंगे, दो का वर्ग करेंगे चार और गुणा करेंगे चार से तो हो जाएगा सोलह, तो प्लस सोलह। चलिए इसको थोड़ा सा यहाँ लाइन खींच दें। अब चलिए यहाँ हल करेंगे तो चार तिहाई बारह, बारह दूना चौबीस प्लस चौबीस, तो इतना बराबर इतना आया। अब इसको जोड़ लेते हैं, नौ और छः पंद्रह, चार उन्नीस, उन्नीस के नौ हासिल आए एक, एक दो और दो चार, तो क्या आया उनचास। यानी बाग में कुल कितने पेड़ हैं, बाग में पेड़ों की जो संख्या है वो कितनी है, उनचास है। अब आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आठवां प्रश्न है, एक वर्गाकार खेत की भुजा three x plus y metre लंबी है, खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। वर्गाकार खेत यानी जिसके चारों तरफ की लंबाई समान हो। चलिए इस तरह से कोई खेत है, चारों साइड बराबर होने चाहिए, जिसकी भुजा कह रहा है थ्री एक्स प्लस वाई, भुजा का मतलब चारों साइड समान है तो कोई एक क्या है, इसकी भुजा है। ये वाली लंबाई चलिए कितनी दी गई है, three x plus y metre.
अब कह रहा है इस वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो भुजा बराबर क्या दिया गया है, भुजा भुजा बराबर इतना दिया गया है। अब अगर हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। तो वर्गाकार वर्गाकार खेत का खेत का क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर। भुजा कितना है, three x plus y, three x plus y इसका होल स्क्वायर। अब इसको सरल करेंगे, देखिए यहाँ इसको a मान ले और इसको b मान ले, तो a plus B का होल स्क्वायर तो बराबर क्या होगा, a square a square plus b square plus two a गुणे b। हल करेंगे, तीन का वर्ग करेंगे नौ हो जाएगा, x का करेंगे तो x square हो जाएगा, प्लस ये वाई स्क्वायर प्लस दो तिहाई छः एक्स वाई, इतना वर्ग मीटर होगा, क्योंकि क्षेत्रफल का जो मात्रक होता है वो वर्ग इकाई होता है। तो इतना वर्ग और इकाई क्या है यहाँ पे, मीटर है, तो इतना वर्ग मीटर। तो ये आया उत्तर। इसी के साथ ये अभ्यास खत्म होता है। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में जरूर बताइएगा। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।